वैसे तो शिवमहापुराण के अनुसार एक लोटा जल सारी समस्याओं का हल बताया गया है। यदि आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई समस्या है, परेशानी है, ऐसी कोई बात है जो आप किसी से नहीं बोल पा रहे हैं, कोई विश है जो आपको लगता है कि ये पूरी हो जानी चाहिए, ऐसे में आपको एक लोटा जल प्रतिदिन शिवलिंग पर ज़रूर अर्पण करना चाहिए। यदि आप लोग शिवलिंग पर जल अर्पण करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करते हैं तो शुरू कर दीजिए जल अर्पण करना और ज़िंदगी में जो बदलाव हैं उन्हें महसूस कीजिए। आप खुद ही देखेंगे आपकी लाइफ में बहुत सारे बदलाव नज़र आएंगे, आपकी लाइफ में आपको सक्सेस मिलने शुरू हो जाएगी। समस्याएं तो आएगी बट आपको उसका समाधान भी मिल ही जाएगा। आज हम जानने वाले हैं कि वैसे तो हम हमेशा एक लोटा जल अर्पण करते हैं, लेकिन यदि हम सावन के महीने में 2 लोटा जल एक साथ शिवलिंग पर अर्पण करते हैं तो उसका विशेष महत्व बताया गया है। शिवमहापुराण के अनुसार यदि आप सावन के महीने में प्रत्येक दिन 2 लोटे जल की धार एक साथ शिवलिंग पर लगाते हैं तो आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि बनी रहती है। यदि आप किसी स्पेसिफिक विश को लेकर 2 लोटे जल की धार एक साथ शिवलिंग पर लगा रहे हैं तो महादेव आपकी इच्छा को ज़रूर पूरा करेंगे। यदि आपके घर में, आपके जीवन में धन धान्य की कमी है तो ऐसे में भी आपको 2 लोटे जल सावन में अर्पण करना चाहिए। यदि आपको मनपसंद जॉब नहीं मिल पा रही है, आपके जीवन में तरक्की रुकी हुई है और आप चाहते हैं कि आने वाला समय आपके लिए बेहतर हो, आपकी लाइफ में सक्सेस आपको मिले, तो भी 2 लोटे जल का विशेष महत्व है। आप भी इस सावन में 2 लोटे जल अर्पण कीजिए और आने वाले सावन के समय तक देखिए आपके ज़िंदगी में कितने सारे बदलाव आएंगे। आपकी ज़िंदगी धन धान्य संपदा से परिपूर्ण हो ही जाएगी। आपको बहुत ही विश्वास और श्रद्धा के साथ में 2 लोटे जल शिवलिंग पर अर्पण करना है। बहुत ही विश्वास और श्रद्धा के साथ में आप भी इस सावन 2 लोटे जल अर्पण कीजिए और महादेव की विशेष कृपा को प्राप्त कीजिए। आपके घर में धन धान्य संपदा की कभी कमी ना हो। आप हमेशा स्वस्थ रहें, मस्त रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हर हर महादेव।